नमस्कार, Khabro Ka Panchnama में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अंशिका। हम लेकर आए हैं आपके लिए देश दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिनके विश्लेषण के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है Capital TV की एग्जीक्यूटिव एडिटर तृप्ति श्रीवास्तव। तृप्ति जी, बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले रुख करते हैं हेडलाइंस का। राहुल गांधी ने उत्तर भारतीयों को दिखाया नीचा, बीजेपी और वाम दल पर साधा निशाना। दुनिया के सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम मोटेरा का बदला नाम, अब नरेंद्र मोदी के नाम से जाना जाएगा। टूलकिट मामले में disha ravi की जमानत याचिका मंजूर, एक लाख रुपए का मुचलका भरने की शर्त पर मिली बेल। बठिंडा की किसान रैली में नजर आया एक लाख का इनामी Gangster Lakha Sidhana, Punjab पुलिस ने नहीं लिया कोई एक्शन। अमेरिका के सामने चीन ने टेके घुटने, कारोबार से प्रतिबंध हटाने की लगाई गुहार। नजर डालते हैं पहली खबर पर। केरल में सत्ता वापसी को बेचैन कांग्रेस ने अब वाम दलों पर ही निशाना साधना शुरू कर दिया है। राहुल गांधी ने केरल की सत्तारूढ़ एलडीएफ और केंद्र की भाजपा सरकार पर विवादित कृषि कानूनों और तेल की बढ़ती कीमतों को लेकर निशाना साधा। उन्होंने ये भी सवाल किया कि माकपा नीत सरकार पर भाजपा हमला क्यों नहीं कर रही है और मुख्यमंत्री कार्यालय के खिलाफ मामलों पर नर्म क्यों हो रही है। इसके साथ ही राहुल गांधी उत्तर भारतीयों को नीचा दिखाते हुए भारत के दो हिस्सों में फूट डालने की कोशिश करते भी नजर आए। उन्होंने कहा कि उत्तर भारत में उन्हें अलग तरह की राजनीति की आदत हो गई थी और केरल आना उनके लिए नए तरह का अनुभव है, क्योंकि यहाँ के लोग मुद्दों में ज्यादा दिलचस्पी रखते हैं। तृप्ति जी, राहुल गांधी नॉर्थ में पंद्रह साल से सांसद रहे हैं, उसके बाद अब वो वहां के लोगों को ही नीचा दिखा रहे हैं।
राहुल गांधी ने कहा है कि उन्हें अलग तरह की राजनीति की आदत हो गई थी और अब कांग्रेस की विडंबना ये हो गई है कि उन्हें एक अजीब से ने, नेता को देखने की आदत हो गई है जो उन्हें ऐसे संकट में डाल देता है कि वो जो बोलता है उसका जवाब उन लोगों के पास भी नहीं होता। क्योंकि जो कांग्रेस के जो युवराज हैं राहुल गांधी, इन्होंने कहा उत्तर प्रदेश के लोगों का जिस तरह से अपमान किया, जिसे लेकर स्मृति ईरानी ने एहसान फरामोश तक उन्हें बोला, और बोलना भी चाहिए, पंद्रह साल जिस जनता ने आपको वोट दिया आप उसको एकदम सतही बता रहे हो, उसके बौद्धिक स्तर को आप नीचा दिखा रहे हैं, और वो भी ऐसी जगह जाके जहां अब आपका मतलब सध रहा है, क्योंकि अब आपको केरल से आपकी सीट आपको पक्की दिखाई दे रही है क्योंकि वहां पर इलेक्शन है। तो इनकी जो इस तरह की बातचीत होती है ना, उसमें जो कांग्रेस के बड़े नेता हैं वो शर्मिंदा होते हैं। जो आनंद शर्मा है, जब उनसे पूछा गया कि ऐसा क्यों कहा राहुल गांधी ने, उनके पास जवाब नहीं था। वो कहते हैं कि राहुल गांधी क्या कहते हैं, क्या करते हैं, इसका स्पष्टीकरण वो ही दे सकते हैं। तो आप मजबूरी देखिए, जो कांग्रेस के कद्दावर बड़े-बड़े नेता हैं, उन लोगों के पास जवाब नहीं है कि उनका नेता किस तरह की बातें कर देता है। दूसरा, उनके पास ऑप्शन नहीं है कि वो राहुल गांधी की जगह किसी और को आगे करें, क्योंकि पार्टी के अंदर जो गांधी परिवार के प्रति मोह है वो खत्म नहीं हो रहा है। तो ये एक बहुत बड़ी समस्या है। दूसरा जो आपने बताया है कि केरल में वो वाम दलों के ऊपर निशाना साध रहे हैं कि बीजेपी के साथ मिलकर जो है ये भ्रष्टाचार को बढ़ावा दे रहे हैं। ये वही कांग्रेस है, ये वही राहुल गांधी की कांग्रेस है जो पश्चिम बंगाल में इन्हीं वाम दलों के साथ मिलकर चुनाव लड़ रही है। राहुल गांधी क्या सोशल मीडिया पर नहीं है, टीवी नहीं देखते, अपने पार्टी के लोगों से बात नहीं करते कि वो क्या बोल रहे हैं, क्या कर रहे हैं। फिर से उन्होंने वो मत्स्य मंत्रालय की मांग जो है पुडुचेरी के बाद केरल में उठा दी दोबारा। गिरिराज किशोर जो है वो हाथ जोड़ जोड़ के बोल रहे हैं कि आओ भैया देख लो, यहीं पर है, बार बार झूठ मत बोलो। उन्हें ये एहसास भी नहीं होता कि उनका झूठ पकड़ा गया है और वो दोबारा वही झूठ बोलने लगते हैं। उन्हें ये एहसास नहीं होता कि वो किस पार्टी के साथ मिलकर पश्चिम बंगाल में चुनाव लड़ रहे हैं और वहां जाके केरल में उसी पार्टी के बारे में बोलने लगते हैं। उन्हें ये एहसास नहीं होता कि पंद्रह साल जिस जनता ने उन्हें वहां का सांसद बनाया, उसको उन्होंने वहां पर उसके बौद्धिक स्तर पे, उसकी जानकारी के ऊपर सवाल उठा दिए। यानी एहसान फरामोश अगर उनको बोला जा रहा है तो कुछ भी गलत नहीं है। और दूसरा, इससे ये साबित हो गया कि बहुत ही अपरिपक्व नेता हैं और पता नहीं क्या खाते पीते हैं कि खुद ही भूल जाते हैं कि वो क्या बोल रहे हैं, क्यों बोल रहे हैं, किसके लिए बोल रहे हैं। और कांग्रेस के लिए जिस तरह से उनके अब नेताओं को जवाब देना मुश्किल हो रहा है राहुल गांधी के बयानों पर, ये साफ हो गया है कि उनके लिए अब वो मुसीबत बनते जा रहे हैं।
यानी कि राहुल गांधी की इस तरह की बयानबाजी के बाद अब उनकी राजनीति का स्तर भी पता चल गया है। वहीं गुजरात के Ahmedabad में बने दुनिया के सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम का नाम बदलकर Narendra Modi Stadium कर दिया गया है। इससे पहले इसे सरदार पटेल क्रिकेट स्टेडियम के नाम से जाना जाता था। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने सरदार पटेल क्रिकेट स्टेडियम का उद्घाटन किया, जिसका नाम अब देश के प्रधानमंत्री के नाम पर Narendra Modi Stadium होगा। इस स्टेडियम में एक लाख बत्तीस हजार दर्शक बैठ सकते हैं। तृप्ति जी, क्यों स्टेडियम का नाम बदला गया है?
देखिए, स्टेडियम के नाम पर जो काफ़ी विवाद हो रहे हैं, खासतौर से कांग्रेस और बाकी नेता जो हैं या विपक्ष के लोग हैं, जो लिबरल सेक्युलर पत्रकार हैं, वो भी सवाल उठा रहे हैं। लेकिन एक बात कोई नहीं बता रहा, जो कहते हैं ना फेक न्यूज़ या भ्रामक जानकारी कैसे फैलाई जाती है, ये उसका सीधा सीधा उदाहरण है। जो Narendra Modi Stadium बना है वो किस चीज़ का हिस्सा है? वो सरदार वल्लभ जो सरदार वल्लभ भाई के नाम पे सरदार पटेल स्पोर्ट्स एनक्लेव जो है उसका एक छोटा सा हिस्सा है। पूरे उस स्पोर्ट्स एनक्लेव का नाम सरदार पटेल है जिसके अंदर ये स्टेडियम है, और सिर्फ इसलिए उसका नाम नरेंद्र मोदी रखा गया। जैसा कि बीजेपी का कहना, अमित शाह ने खुद कहा कि ये जो स्टेडियम है इसको दुनिया का सबसे बेहतरीन और सबसे बड़ा स्टेडियम बनाने का सपना नरेंद्र मोदी ने ही देखा था।
नरेंद्र मोदी जो गुजरात के नेता हैं, जिन्होंने वहां पर इतने सालों तक वहां मुख्यमंत्री रहे, वो गुजरात क्रिकेट एसोसिएशन के अध्यक्ष भी रहे, उस टाइम पर उन्होंने ये सोच लिया था, उनका एक विजन था जिसके तहत उन्होंने दुनिया का नंबर वन स्टेडियम अपने स्टेट में बनाने का देखा था। तो क्या वहाँ की जनता को या वहाँ की सरकार को या वहाँ के क्रिकेट एसोसिएशन को ये अधिकार नहीं बनता कि जिसने अपना, अपने सपने में देखा था, जिसने इस विजन को साकार किया, उसके नाम पर उस हिस्से को रख दिया जाए? और ये जो बोल रहे हैं कि सरदार पटेल का अपमान है, तो statue of unity Sardar Patel की वो भी वही है, वो भी उसी बीजेपी ने बनवाई है, उसी नरेंद्र मोदी ने बनवाई है, जिनके ऊपर ये सवाल उठा रहे हैं। नहीं तो आपने तो उनके नेहरू के अलावा किसी को कद्दावर नेता कभी समझा ही नहीं था, कभी सोचा ही नहीं था कि किसी और की मूर्ति भी बननी चाहिए। तो ये पूरी एक भ्रामक जानकारी फैलाई जा रही है जिसमें सरदार पटेल का नाम सिर्फ इसलिए इस्तेमाल हो रहा है क्योंकि भाजपा ने सरदार पटेल को काफी ऊपर पहुंचाया है, एक बड़े नेता के तौर पर इतिहास में जो उन्हें गौरव मिलना चाहिए था वो दिलवाया है, और ये बात कांग्रेस को बर्दाश्त नहीं हो रही, तो अब वो उसी पर निशाना साध रहे हैं।
यानी कि motera stadium का नाम बदलकर अब पीएम मोदी के नाम पर कर दिया गया है, लेकिन विपक्ष इस पर भी राजनीति करने से बाज नहीं आ रहा है। उधर टूलकिट मामले में आरोपी दिशा रवि को कोर्ट से जमानत मिल गई है। Patiala High Court की ओर से दिशा की हिरासत का समय एक दिन के लिए और बढ़ाया गया था, लेकिन अब कोर्ट ने उन, उसकी जमानत याचिका को मंजूर कर लिया है और एक लाख के मुचलके पर उसे बेल दे दी है। तृप्ति जी, दिशा रवि एक बहुत ही खतरनाक आरोपी है जिसने टूलकिट मामले में अपनी बहुत अहम भूमिका निभाई, लेकिन अब उसी खतरनाक आरोपी को कोर्ट ने रिहा कर दिया है।
रिहा नहीं किया है, उसको बेल मिली है और बेल लेना किसी भी भारतीय नागरिक का अधिकार होता है अगर वो किसी भी मामले में आरोपी है। यहाँ पर सबसे बड़ी बात यह है कि जो एक तबका है जो दिशा रवि की गिरफ्तारी का लगातार विरोध कर रहा था, उसकी उम्र को लेकर तमाम सवाल उठा रहा था, उसने कल जो है जश्न मनाया। वो उनके यहाँ जश्न का माहौल था, वो ऐसी ही बातें कर रहे थे कि देश में देखिए न्याय है और देश में हमारी कानून व्यवस्था बनी हुई है, और अचानक उनका जो कोर्ट के ऊपर से पिछले कुछ दिनों से विश्वास उठ गया था क्योंकि फैसले उनके हिसाब से नहीं आ रहे थे, लेकिन कल उनका जो है विश्वास पूरा फिर से न्याय प्रक्रिया पर उनका बैठ गया, उनको लगने लगा कि हाँ देश में सब कुछ ठीक हो रहा है क्योंकि फैसला उनके हिसाब से हो गया। पहली बात तो यह है कि उसे बेल मिली है, आरोपों से बरी नहीं हुई है वो। तो दूसरी बात यह है जो ये कह रहे हैं कि जज के जो कमेंट्स हैं उसको लेके काफ़ी बातचीत हो रही है कि जज ने ये कहा और ले उसके खिलाफ कोई सबूत नहीं मिले, और जज ने ये भी कहा कि टूल किट में ऐसा कोई फेरबदल नहीं हुआ, व्हाट्सएप बनाने से ये साबित नहीं होता। ये साबित होता है या नहीं होता है तो केस चलता रहेगा, ये पुलिस का काम है साबित करना। पुलिस तय करेगी कि ये साबित होता है या नहीं होता है, क्योंकि अभी तो वो बरी हुई है और जो चीज़ नहीं बता रहे कंडीशनल बेल मिली है उसको, ऐसा नहीं मिला है कि जाओ अब तुम आज़ाद हो। उसको दो बॉन्ड्स भरने पड़े हैं एक एक लाख रुपए के, साथ ही उसको बोला गया कि आप पुलिस इन्वेस्टिगेशन में जब जब पुलिस आपको बुलाएगी आपको हाजिर होना पड़ेगा, आप देश छोड़कर नहीं जा सकती हैं। अभी निकिता और शांतनु से बातचीत होगी, उनसे अगर कोई सबूत मिलते हैं तो फिर से दिशा रवि के ऊपर कार्रवाई हो सकती है, पुलिस से पुख्ता सबूत सामने लेकर आएगी। तो ये जो माहौल बना दिया गया कि वो बेगुनाह साबित हो गई है, ऐसा नहीं हुआ। बेल मिलने से बस ये हुआ है कि ये हर नागरिक का अधिकार होता है। और दूसरा, ये जो लोग लगातार बोलते रहे थे, जिन्हें सुप्रीम कोर्ट के हर फैसले से आपत्ति होने लगी थी क्योंकि वो उनके हिसाब से नहीं था, अब ये उनके लिए भी करारा जवाब है कि अब आज आप जिस तरह का स्टैंड ले रहे हैं एक सेशन कोर्ट के जज के लिए, आपका तो ये ये तो ये तक कहते थे कि सुप्रीम कोर्ट के जज बिक चुके हैं, तो भाई अगर देश की सरकार सुप्रीम कोर्ट के जज को खरीद सकती है तो एक सेशन कोर्ट के जज को मैनिपुलेट करना तो बहुत मुश्किल था नहीं। इसका मतलब कानून से ही चीज़ें चल रही हैं ना, तो उस कानून पर विश्वास रखिए। कल को अगर उमर खालिद और शर्जील इमाम को भी अगर बेल नहीं मिलती है या उनको कोर्ट राहत नहीं देती है, तो क्या ये तब भी कोर्ट का ऐसे ही गुणगान करेंगे? क्योंकि इसकी तो रिहाई की मांग का ट्रेंड ये हर हर कभी चलाते रहते हैं इन दोनों का, जबकि उनके ऊपर तो और भी खतरनाक आरोप लगे हैं और उनके खिलाफ काफ़ी खतरनाक सबूत भी मिले हैं। तो भाई जिस तरह का स्टैंड इन्होंने दिशा रवि के लिए रखा है, ऐसा ही आगे भी कोर्ट के ऊपर अपना विश्वास बनाए रखें, तब जो है इनका सेकुलरिज्म सामने आएगा।
यानी कि दिशा रवि को बेल जरूर मिली है, लेकिन आरोपों से वो अब भी बरी नहीं हुई है। वहीं बठिंडा में किसानों की एक रैली निकाली गई। इस दौरान खुलेआम गैंगस्टर और एक लाख रुपए का इनामी आरोपी lakha sidhana दिल्ली पुलिस और केंद्र सरकार के खिलाफ युवाओं को बरगलाता नजर आया। हैरानी की बात तो ये थी कि इस दौरान Punjab पुलिस भी वहां मौजूद थी, लेकिन वो तमाशबीन बनी वहां खड़ी रही और कोई कदम नहीं उठाया। जब पुलिस से इस बारे में पूछा गया तो उनका कहना था कि lakha sidhana के खिलाफ Punjab पुलिस ने कोई एफआईआर ही दर्ज नहीं की है। तृप्ति जी, lakha sidhana के ऊपर एक लाख रुपए का इनाम रखा हुआ है दिल्ली पुलिस की ओर से, उसके बाद वो Punjab में सरेआम केंद्र सरकार के खिलाफ, कृषि कानूनों के खिलाफ लोगों को बरगलाता है, लेकिन Punjab की पुलिस कोई कदम नहीं उठाती है।
देखिए, सीधा सीधा इशारा आप जो भी देखता है, कल जिस तरह से lakha sidhana को सबने देखा कि वो खुलेआम इस तरह की भाषणबाजी कर रहा था, और वो कहाँ मौजूद था? वो उस गांव में मौजूद था जो कैप्टन अमरिंदर सिंह, जो कि Punjab के मुख्यमंत्री हैं, उनका गढ़ है। तो ये साफ है कि कांग्रेस का हाथ lakha sidhana के साथ है, ये सीधा सीधा इशारा कर रहा है। दूसरी बात रही कि बठिंडा पुलिस का ये कहना कि हमारे पास कोई एफआईआर नहीं है, जब पूरी दुनिया में पता है कि वो एक लाख का इनामी आरोपी है और वो फरार चल रहा है, तो ऐसा तो है नहीं कि बठिंडा पुलिस को पता नहीं है। अब सवाल यहाँ ये उठता है कि फिर दिल्ली पुलिस क्या कर रही थी? दिल्ली पुलिस ने जाके जब वो सामने दिखाई दे रहा है तो उसको गिरफ्तार क्यों नहीं किया? तो उसके लिए सबसे पहली बात ये समझना होगी कि दिल्ली पुलिस जो है वो उसको अगर किसी को किसी दूसरे राज्य से गिरफ्तार करना है तो वहाँ की पुलिस से उनको स्थानीय पुलिस के साथ तालमेल बिठाना होगा, उन्हें इन्फॉर्म करना होगा। लेकिन जिस तरह का संरक्षण Punjab में lakha sidhana को मिला हुआ है वो साफ दिखा रहा है कि अगर दिल्ली पुलिस वहां गिरफ्तार करने पहुंचेगी तो टकराव की स्थिति पैदा होगी। ये वही किसानों के बीच में बैठा हुआ है जिन्होंने लाल किले पे हंगामा मचा दिया था।
आपने देखा था कि क्या तस्वीर थी वहां की, और आपने ये भी देखा था कि दिल्ली पुलिस की क्या हालत हुई थी वहां पे। वो तो तब था जब दिल्ली पुलिस पूरी तरह से तैनात थी और यहाँ पे पुलिस का बहुत बड़ा बल यहाँ पे तैनात था, उनके साथ ये हुआ है। अगर दिल्ली पुलिस की कोई टीम उसी उसी तरह की भीड़ में lakha sidhana को गिरफ्तार करने जाएगी जहां उसको राजनीतिक और पुलिस संरक्षण मिला हुआ है, तो किस तरह की तनाव की स्थिति पैदा होगी। तो दिल्ली पुलिस इसलिए कोई इंतजार कर रही है सही वक्त का। दूसरा, उसने एक तरह से देखा जाए तो lakha sidhana को रिस्ट्रिक्ट कर दिया है। lakha sidhana फरार आरोपी है, जितनी देर वो फरार रहेगा उसकी मुसीबतें उतनी ही बढ़ती जाएंगी, क्योंकि फिर उसको बेल मिलने में दिक्कत होगी जिस तरह से वो दिक्कतें पैदा कर रहा है गिरफ्तारी में। तो अब उसका जो एरिया है वो काफी हद तक रिस्ट्रिक्ट हो चुका है। वो Punjab से बाहर नहीं जा सकता, क्योंकि Punjab से वो बाहर जाएगा तो उसको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। वो देश छोड़ के नहीं जा सकता, क्योंकि देश छोड़ने का, क्योंकि वो इनामी एक आरोपी है तो उसके उसका देश छोड़ने का सवाल ही नहीं उठता, वो धरा जाएगा वहां पे। तो उसको एक तरह से कुएं का मेंढक बना दिया गया है। वो Punjab से बाहर नहीं जा सकता, देश में कहीं नहीं घूम सकता, कितने दिन तक Punjab में रहेगा ये देखते हैं। और जिस तरह से संरक्षण उसको कांग्रेस का मिल रहा है, उससे ये भी साबित होता है कि कांग्रेस किस तरह के लोगों के साथ है। या तो वो लाल किले पे हुई हिंसा को हिंसा मानती नहीं है, देश के गणतंत्र दिवस का अपमान नहीं मानती है, या फिर जिन खालिस्तानी समर्थकों के साथ वो खड़ा हुआ दिख रहा था lakha sidhana, ये Punjab की कांग्रेस सरकार उसका भी समर्थन कर रही है। तो एक तरह से Punjab की कांग्रेस सरकार भी इस पूरे मामले में एक्सपोज हो रही है।
यानी कि जिस तरह से lakha sidhana वहां मौजूद रहा और Punjab पुलिस ने भी कोई कदम नहीं उठाया, उसके बाद सीधे तौर पर यह कहा जा सकता है कि lakha sidhana के साथ कांग्रेस का हाथ है। वहीं चीन की सारी हेकड़ी बाहर निकल गई है। चीन अब अमेरिका के सामने घुटने टेककर खुद पर लगाए गए प्रतिबंधों को हटाने की भीख मांगने लगा है। चीन के विदेश मंत्री वांग यी ने अमेरिका से कारोबार और लोगों के बीच संपर्क पर रोक हटाने की गुहार लगाई है। अमेरिका के इस प्रतिबंध को ताइवान, हांगकांग, शिनजियांग और तिब्बत के इलाकों में चीन एक गैर जरूरी दखल मानता है। चीन पर यह प्रतिबंध डोनाल्ड ट्रंप के कार्यकाल के दौरान लगाए गए थे। तृप्ति जी, भारत के सामने पहले चीन को झुकना पड़ा और अब चीन अमेरिका के सामने भी झुक गया है।
देखिए, चीन के साथ दिक्कत ये हो गई है कि कोविड के बाद जिस तरह से चीन की बदनामी हुई है, क्योंकि ट्रंप ने तो खुलेआम बोला था कि चाइनीज वायरस बोलने लगे थे, चीन ने जिस तरह से बातें छुपाई, आज अगर पूरी दुनिया इस महामारी की चपेट में है तो उसके लिए कहीं ना कहीं चीन को हर देश जिम्मेदार मानता है। इससे चीन की साख को काफी बट्टा लगा है और कोविड के दौरान आर्थिक तौर पर भी चीन काफी टूटा है। भारत के साथ जो उसने जिस तरह से आप बता रही है कि वो झुका था, उसके पास कोई चारा नहीं है, अपनी विदेश नीति उसको बदलनी पड़ रही है। बाइडन के आने के बाद उसको लगा था कि स्थितियां बदलेंगी, लेकिन चीन को लेके बाइडन ने 11 फरवरी को ही उनको मानवाधिकार उल्लंघन को लेके बोला है कि आप अपने मानवाधिकार उल्लंघन हो रहे हो उस पर ध्यान दीजिए। तो ये समझ में आ गया कि रुख जो है बाइडन सरकार का भी उनके चीन के प्रति वैसा नहीं है जैसा कि वो सोच रहे थे। तो चीन के पास सिवाय अपना रुख नरम करने के लिए, क्योंकि जिस तरह के आर्थिक संकट से वो जूझ रहा है, भले China की तो पॉलिसी रही है कि वो अपनी असलियत किसी को बताते नहीं है, अंदर के हालात किसी को बताते नहीं है, लेकिन उनकी ये जो हरकतें हैं, उनका ये जो जिस तरह से ये लोग बिहेव कर रहे हैं, जिस तरह से झुक रहे हैं, वो साफ इशारा दे रहा है कि चीन की कमर टूट रही है आर्थिक तौर पे और उसके पास झुकने के अलावा फिलहाल कोई रास्ता नहीं है।
यानी कि जिस तरह से चीन अब एक एक कर सभी देशों के सामने झुकने लगा है, उसके बाद वो कितना कमजोर पड़ता जा रहा है ये भी नजर आने लगा है। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों पर हमारे साथ आपके विश्लेषण के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
Khabro Ka Panchnama में आज इतना ही। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आप तक हमारे खबरों के नोटिफिकेशंस ना पहुंच पाते हो तो अब आप Capital TV के ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं।